कल मुझे कोई बता रहा था कि जो एलन मस्क है, twitter का जो मालिक है, उसने अपने CEO की कुर्सी पर कुत्ते को बिठा के उसके गले में वो डाला है कि twitter का CEO ये है। तस्वीर उसने पोस्ट की थी twitter पर एलन मस्क ने। तो वो मुझे कह रहे थे, यार मुझे हैरत हुई कि कुत्ते को इन्होंने CEO बना दिया twitter का। तो मैंने कहा इनकी नज़र में कुत्ते की वैल्यू है, अब्बा की वैल्यू नहीं है। अब्बा को तो ओल्ड होम्स में जमा करवाया हुआ है, कुत्ते को CEO बना दिया है। ये तहजीब है, ये सकाफत है। अंग्रेज़ों से ये इंपोर्ट करना चाहते हैं हम, अंग्रेज़ों के पीछे चला के ये सिखाना चाहते हैं कि कल वो अब्बा को ओल्ड होम्स में जमा कराए और कुत्ते को कुर्सी पे बिठा के twitter का CEO बना दे। वो कुत्तों के नाम जायदादें करते हैं, कुत्तों के नाम कि मेरी जायदाद में इतना हिस्सा इस कुत्ते को मिलेगा। तो ये ये सकाफत हमें चाहिए पाकिस्तान में या मुसलमानों को इस चीज़ की ज़रूरत है। हमारा मसला क्या है, हम उनसे तालीम लेते नहीं हैं, इसलिए कि तालीम हासिल करना मुश्किल काम है। कौन पढ़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, रिसर्च करनी पड़ेगी, स्टडी करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। कपड़े उतारने में क्या जाता है, बेहयाई में क्या जाता है, इसमें तो कोई टाइम नहीं लगता। और रिसर्च करने के लिए तो आपको दस साल देने पड़ेंगे। तो हम कहते हैं वो आसान काम, हम समझते हैं अंग्रेज़ इसलिए तरक्की कर रहे हैं कि वो फहाश फहाशी है उनमें, इसलिए उन्होंने तरक्की की है। ये फहाशी उनकी तरक्की की राह में रुकावट है। अगर ये फहाशी उनमें ना होती, आज अंग्रेज़ जहाँ पर हैं इससे दस गुना ये आगे खड़े होते। जो उनकी मुआशरती बुराइयाँ हैं, अगर ये बुराइयाँ उनमें न, ना होती, आज अंग्रेज़ों ने जितनी तरक्की की है ये इससे दस कदम आगे खड़े होते। ये फहाशी, ये उरियानी, ये बेहयाई, ये बदतहजीबी उनकी तरक्की की राह में रुकावट है। और हमने इसी चीज़ को तरक्की का मेयार बना लिया कि तरक्की का मेयार ये कि उनकी तरह फहाशी, उनकी तरह उरियानी, उनकी तरह बेहयाई, उनकी तरह बदतहजीबी, उनकी तरह लाइफ स्टाइल, उनकी तरह सब कुछ कर लें, हम तरक्की कर कर लेंगे। तरक्की आप इससे करेंगे कि आप इल्म में महारत हासिल करें। वो चाहे टेक्नोलॉजी है, वो चाहे साइंस है, वो कंप्यूटर है, वो जो भी दुनिया की चीज़ें हैं, उसमें महारत हासिल करें अपनी इस तहजीब और सकाफत को बरकरार रखते हुए। अगर हम दुनिया में इज़्ज़त चाहते हैं, अगर बहैसियत मुस्लिम कौम, बहैसियत मुस्लिम उम्मा हम ये चाहते हैं कि हम दुनिया में बरतरी हासिल करें, तो हमें दुनिया की ये सारी तालीमें लेनी पड़ेंगी, तरबियत इस्लाम से लेनी पड़ेगी। और इस्लाम की तरबियत बच्चों को देकर ये बच्चे जब कल बड़े होंगे, मुआशरे में जाएंगे, कोई डॉक्टर बनेगा, कोई इंजीनियर बनेगा, कोई साइंटिस्ट बनेगा, कोई पायलट बनेगा, कोई जर्नल बनेगा, कोई कर्नल बनेगा, ये जब मुआशरे में जाएंगे इस अच्छी तरबियत के साथ ये डिलीवर करेंगे, इनके दिल में खौफ खुदा होगा। हमारे मुआशरे में, हमारे मुल्क में अल्लाह ताला ने हमें सब कुछ दिया हुआ है। वो मादनियात की सूरत में हो, वो मौसम की सूरत में हो, वो समंदर की सूरत में हो, वो पहाड़ों की सूरत में हो, वो कौम और इंसानों और जो हमारे पास जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं पाकिस्तान में, कमी है हमारे पास तो इस एक चीज़ की कमी है कि हमें कोई ऐसा आदमी नहीं मिलता जिसकी तरबियत हुई भी हो और वो इस कौम को लीड करे। और किसी चीज़ की कमी इस कौम में नहीं है। इस कौम को आप कुछ तरबियत करें, जो आप दीन की बात बताएं ये मानने के लिए तैयार होते हैं। दुनिया में ये चीज़ बहुत कम आपको देखने को मिलेगी। हमारे लोग दीन की अल्हम्दुलिल्लाह जितनी मोहब्बत दीन से करते हैं, जितना अदब करते हैं कुरान का, दीन का, उलमा का, ये अदब एहतराम आपको दूसरे मुल्कों में बहुत कम मिलेगा। इस तरबियत को बढ़ाने की ज़रूरत है।